नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. माध्यमिक शिक्षा मंडल की दसवीं और बारहवीं परीक्षा का मूल्यांकन कार्य 22 फरवरी से शुरू होगा। इसके बाद दोनों कक्षाओं दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट 15 अप्रैल के आसपास घोषित कर दिया जाएगा। Madhya Pradesh बोर्ड की 5 फरवरी से शुरू हुई दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं में अब तक 10 से ज़्यादा पेपर हो चुके हैं। मुख्य पेपरों की शुरुआत भी इस हफ्ते से हो चुकी है। अब तक जो पेपर हो चुके हैं उन पेपरों के आंसर कॉपी जिला मुख्यालय में बने मूल्यांकन केंद्रों में पहुंचने लगी है। कॉपियों को शिक्षकों द्वारा जांचा जाएगा, जिसके लिए उनकी ड्यूटी भी लगाई जा रही है। जो टीचर अभी परीक्षा सेंटरों पर पेपरों को करवाने में लगे हैं, वे पेपर खत्म होने के बाद मूल्यांकन कार्य में शामिल होंगे। इसके अलावा शिक्षक हैं, उनसे पहले चरण में जो परीक्षा हुई है उनका मूल्यांकन शुरू करा दिया जाएगा। मूल्यांकन का काम मार्च के आखिरी सप्ताह तक खत्म होगा। इसके बाद रिजल्ट को बनाने की तैयारी शुरू की जाएगी। माध्यमिक शिक्षा मंडल के अधिकारियों के अनुसार लोकसभा चुनाव के पहले दोनों कक्षाओं के मूल्यांकन का काम पूरा करना है। इसके साथ ही केंद्रों को विद्यार्थियों के अंक भी पोर्टल पर अपलोड करना है। बोर्ड ने 15 अप्रैल तक रिजल्ट घोषित करने का लक्ष्य रखा है, जिसे पूरा करने की कोशिश की जा रही है।